हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश, आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। Babar Azam आज आज का दिन और उनके लिए, उनके फैंस के लिए और पूरे पाकिस्तान के लिए शानदार रहा है। अब बताइए कैसे टीम को जीत मिली, Babar Azam ने रन्स बनाए, रिकॉर्ड भी बना दिए और बतौर कप्तान उन्होंने जीत भी हासिल की और पाकिस्तान ने वनडे फॉर्मेट में 500 जीत का आंकड़ा भी पार कर लिया। किसकी कप्तानी में? तो Babar Azam की कप्तानी में। तो आज जो हुआ है ना पहला वनडे मैच में सब कुछ एकदम सॉलिड हुआ है। मतलब फैंस जो है ना आराम से जो है ना अब जो है नींद लेने वाले हैं। थोड़ा सा एक कसक है कि Babar Azam एक रन और बना लिए होते तो पचासा उनका पूरा हो जाता और अर्धशतक हो जाता तो और भी ज्यादा सोने पे सुहागा हो जाता। लेकिन Babar Azam ने आज एक ऐसा मुकाम हासिल किया है जो इससे पहले किसी भी पाकिस्तानी बल्लेबाज ने नहीं किया था। अब पूछिएगा क्या? दरअसल Babar Azam ने सबसे तेज 12,000 इंटरनेशनल क्रिकेट रन बनाने का रिकॉर्ड इन्होंने बना दिया है जब पाकिस्तानी के तौर पे, क्योंकि इससे पहले जो है जावेद मियांदाद का ये रिकॉर्ड था। जावेद मियांदाद साहब ने दो सौ चौरासी इनिंग्स में 12,000 इंटरनेशनल रन्स उन्होंने उस जमाने में पूरे किए थे। Babar Azam इनसे आगे निकले। Babar Azam ने सात इनिंग्स कम सहारा लिया, 277 इनिंग्स में ही जो है इन्होंने 12,000 रनों का आंकड़ा पार कर लिया। इस दौरान 29 शतक, 80 अर्धशतक, 49.76 अप्रॉक्स 50 का उनका एवरेज रहा है इस दौरान। और बहुत सारे रन्स तो बनाए भाई टेस्ट में, वनडे में और टी ट्वेंटी में। ओवरऑल 29 इन्होंने जो है शतक लगाया हुआ है Babar Azam ने इंटरनेशनल क्रिकेट में 12,000 रन पूरे करते करते। अब लोग ये हमसे पूछ रहे हैं कि अविनाश भाई ये बता दो यार, Babar Azam जब अपना करियर खत्म करेगा तो कितने रन्स बनाएगा वो? मुझे लगता है कि बीस पच्चीस हजार कम से कम तो बनाएगा। या देखो क्या है ना कि 8 साल यहां से खेल लेगा, 8 साल में मिनिमम आप 8,000 10,000 रन भी जोड़ लो ना, 10,000 रन जोड़ लो, क्योंकि क्रिकेट भी ज़्यादा हो रहा है। हालांकि पाकिस्तान कम क्रिकेट खेला है, लेकिन 8-10 साल में आप ये मानो कि 36 साल, क्योंकि 28 साल का है अभी, 8 साल ये खेलेगा ही। 8 साल में अगर ये 12,000 रन भी बना लेता है ना तो समझो कि 24-25 हज़ार रन Babar Azam अपना करियर खत्म करते करते ये बना कर जाएंगे। तो ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम में जो है ना Babar Azam गिने जाएंगे। Greatest of all time Pakistan के लिए तो हो ही गए, लेकिन वर्ल्ड लेवल पे इसके लिए कम से कम Babar Azam को 25,000 या 25,000 प्लस रन्स बनाने पड़ेंगे, तब ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम में जो है ये शुमार हो जाएंगे। तो ये अभी चलो कोई बात नहीं, दिल्ली दूर है, लेकिन इसी तरीके से रन्स बनाते रहे। वैसे मैं आपको बता दूं कि एशिया, एशिया में सेकंड फास्टेस्ट जो है अब Babar Azam के नाम हो गया, क्योंकि पहले नंबर पे विराट कोहली है। विराट कोहली ने सिर्फ एक कम पारी का सहारा लिया था, 276 इनिंग्स में जो है उन्होंने यह कारनामा किया और Babar Azam ने दो इनिंग्स में ये कारनामा किया। पिछले ही टी ट्वेंटी मैच में वो जो पांच दस रन बाकी रह गए थे ना, बना लिए होते ना तो Babar Azam जो है Virat Kohli की बराबरी कर लिए होते, लेकिन कोई बात नहीं, होता है, बड़े बड़े रिकॉर्ड्स में छोटी छोटी बातें होती रहती है। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो फैलाइए इसको, शेयर मारिए, जो करना है वो करिए, सब्सक्राइब करो, कुछ भी करो।